हेलो प्रेंड आयम अंकीत कुमार वेलकम टू योटूब चैनल सिविल यार नीम्स अंकीत एक्जामपल कल्कुलेट एजफाल्ट होर एटी मीटर लॉंग रोड हैब ट्वंटी मीटर ब्रीट टैक 15 सेंटी मीटर थिकनेश यूज ट्वंटी थिरी 30 केजी पर क्यूब मीटर ड इसे ये ऑसको फाल्ट अलकतरा और सेंड मिकस करके बना जाता है या आपका हैव्योड है आपकर है अगैरोड क्य मियकरता है इसका क्या करा कि एक ॲेटरों rond यहां से यहां का इक रोड इसका बिरीट न 사람들이 मीटर बिरीत इसका यहां से यहां तक का जो बिरीत है वो है 20 मीटर ओके और इसका थिकनेस तेखिए थिकनेस 15 सेंटी मीटर थिकनेस ओके यहां से यहां का मतलब मिन्स कि आपका यह है यहां से यहां का यह पॉइंट का थिकनेस ओकी मतलब कि अर्च फार्ट का थिकनेस ओकी तेखिए यहां थिकनेस बता तो यहां से यहां का सरफेस देखिए यहां से यहां का थिकनेस ओकी और देखिए वाइट कलर का जो रहता देखेंगे highway road पे road पे देखे होंगे तो इसे कहा जाता है broken line और इसका नाम है इसका नाम है देखिए इसका black color का surface ओके ये color का base course line और आपका ये है sub-base course dimension पर चल गया अब इसका quantity निकालना सिखाऊंगा और क्या ये topic जो हर civil engineer को मालूम होना चाहिए और surveyor के लिए तो और ज्यादा ओकी देखिए आज फार्ट कॉइंटेटी length multiply breadth multiply thickness ओकी देखिए length b breadth sorry length length l breadth b और t thickness ओकी value निकालते है आपका क्या है length क्या है length 80 meter 80 meter लिए multiply 20 meter क्या आपका breathe देखिए यहां 20 meter breathe लिए आउं multiply आपका thickness क्या है thickness 15 centimeter इसको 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 जब तीनों को multiply किजिएगा तो आएगा value आपका टूफोर जीरो मीटर क्यूब इसको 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 एक त्यूफो सबस्या आपके ते डेखिए डानों का हिसको इसकी और cash Inc. आएगा तो ही आप टर्न में आएगा ओकी देखिए वेलियूम आपका क्या आया है टू फोर जीरो देखो टू फोर जीरो वेलियूम लिख दिये इसके सामने में फिर मल्टिपलाई डेंसिटी आपका क्या है 2330 देखे यहां है तो डेंसिटी 2330 जब इतनों को मल्टिपलाई किजिएगा तो आपके पास आएगा फोर फोर नाइन टू जीरो जीरो केजी केजी आ गया आपका निकल गया अब अब निकालना आपको क्या आपको यह मास निकल गया यह आपका मास है को केजी यह आपका मास यहां रखिएगा ठीक है आप आप रखेगे कि एक टन में कितने केजी होता तक कि एक टन में आपका हुआ 1000 kg यह आपको आद करना है रखना है और एक फर्मूला था density बरावर क्या था mass divide value आपका mass क्या है यह है kg और आपका value क्या है 1 ton का value क्या है आपका है 1000 देखे इन turn आपको mass दिये लिख दिया हूं 559200 kg और आपको एक ton में कितना kg होता है तो 1000 होता है इसको बड़ डिवाइट कीजिएगा तो आएगा 559.2 ton ओके अगर वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो पिलिज सेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और चैनल को सब्सक्राइब करने से फाइदा होगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो फॉस्ट में आपके पास पहुंच जाएगा ओके बाई